तो चलिए अब आगे की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं JAVSScript में आउटपुट हम किस तरीके से लेते हैं। अगर बात कर रहे हैं हम आउटपुट की तो इसको तीन तरीके से यहाँ पर किया जा सकता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। यहाँ पर तीन तरीके आपके सामने दिए हुए हैं। सबसे पहला तरीका यहाँ पर है इनर HTML का यूज़ करके, जिसका इस्तेमाल आपने ऊपर देखा भी होगा। एक सैम्पल के तौर पे जब हमने कोड रन कराया था तो इसका हमने तीन बार यूज़ किया था। इसके बाद दूसरा देखिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट का भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इसका कुछ खास पर्पज़ है, आगे हम देखेंगे। और आखिरी है विंडोज़ डॉट अलर्ट की सहायता से भी ये काम होता है। तो तीनों का एक छोटा छोटा यूज़ देख लेते हैं यहाँ पर क्या है। सबसे पहले using inner H T M L, inner H T M L की सहायता से। तो अगर बात की जाए इनर HTML की, तो इस सैम्पल कोड को मैं सबसे पहले रन करा कर आपको दिखाता हूँ। तो इसको यहाँ पर हमने कर लिया कॉपी, अपने नोटपैड की फ़ाइल में गए, पेस्ट किया, सेव कर दिया इस चीज़ को, और उस फाइल को हम ओपन करते हैं जो कि डेमो नाम से है, और इस चीज़ को रन करा रहे हैं तो सिंपली ये रन हो जा रही है। अब इसमें देखिए क्या चीज़ की जा रही है। तो यहाँ पर देखिए document dot get element by I D, मतलब ये कह रहा है कि जहाँ पर भी आपकी आईडी डेमो नाम की है, जैसा कि यहाँ पर है, वहाँ पर आप HTML में चेंज करके फाइव प्लस सिक्स की वैल्यू प्रिंट करा दें। फाइव प्लस सिक्स प्लस करते हैं तो अलेवन आता है। तो यहाँ पर अगर आप वेब पेज में भी जाकर देखें तो उस जगह पर अलेवन प्रिंट हो गया है। सिंपल सा मतलब है, कुछ और नहीं है। देखिए यही चीज़ यहाँ पर समझाई गई है। To access an HTML element, JavaScript can use document dot get element by ID, ID method. मतलब HTML के एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए JAVSScript की सहायता से आप अगर करना चाह रहे हैं तो आप document dot get element by ID, ID की सहायता से जिस भी ID में बदलाव करना चाहते हैं वो ब्रैकेट में लिखेंगे और उसको आप कर सकते हैं, जिसका सैम्पल कोड हमने रन करा दिया है। अगर आपने समझा होगा तो समझ में आ गया होगा। यहाँ पर एग्जाम्पल फिर से देखिए, स्क्रिप्ट टैग के अंदर हमने इस चीज़ को लिखा, आईडी का नाम लिखा जहां पर आप चेंज करना चाहते हैं। जैसे ये आईडी डेमो है तो इस डेमो आईडी में चेंज करना चाहते हैं, ब्रैकेट के अंदर हमने डेमो लिखा। क्या चीज़ करना चाहते हैं तो फाइव प्लस सिक्स को हम प्रिंट कराना चाहते हैं, तो वो चीज़ प्रिंट कराएंगे तो अलेवन आ जाएगा। सिंपल सी चीज़ है, उम्मीद कर रहे हैं आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट का इस्तेमाल करके आप किस तरीके से रन कराते हैं। तो सबसे पहली चीज़ यहाँ पर समझने वाली है कि इसका इस्तेमाल टेस्टिंग पर्पज़ के लिए होता है। टेस्टिंग पर्पज़ के मतलब कि प्रोग्राम को जब आपको टेस्ट करना होता है, किसी स्पेसिफिक पार्ट को चेक करना होता है, तो इसकी सहायता से आप करते हैं। ऐसा कैसे करते हैं इस चीज़ को मैं दिखाता हूँ और कोड को रन कराऊंगा तो आप बाकी चीज़ें भी आसानी से समझ पाएंगे। तो इस सैम्पल कोड हमने उठाया और अभी कुछ भी मैंने बताया नहीं है, सिर्फ सैम्पल कोड को मैंने सेव किया, वेब पेज में गए, रिफ्रेश किया और अभी कुछ नहीं किया है। लेकिन जब मैं इस ट्राई इट बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर आपको दिखाऊंगा तो सिर्फ 11 स्क्रीन पे आया। अब इसने क्या किया, इसने सिंपल सी चीज़ की कि जहाँ पर भी आपने यूज़ किया था डॉक्यूमेंट डॉट राइट, सिर्फ वो चीज़ आपको दिख रही है और बाकी जितने भी HTML के पार्ट थे उसको हटा दिया। और यही चीज़ यहाँ पर लिखी गई है, using document dot write after an HTML document is loaded will delete all existing HTML।
जितना भी पहले से HTML का हिस्सा है उसको डिलीट कर देगा और जहाँ पर इसको आप डॉक्यूमेंट डॉट राइट को यूज़ किए होंगे वो चीज़ आपको दिखेगी। इसीलिए उस हिस्से को टेस्ट करने के लिए टेस्टिंग पर्पज़ से ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। उम्मीद कर रहे हैं ये चीज़ आप समझ गए होंगे। और तीसरा विंडोज़ डॉट अलर्ट। अब इसका नाम से ही समझ रहे होंगे कुछ चीज़ अलर्ट मैसेज टाइप आता होगा। इसके कोड को रन कराते हैं और दिखाते हैं कि किस तरीके से आपको दिखेगा। देखिए कोड को उठाया, कॉपी किया और यहाँ पर देखिए हमने यूज़ किया है विंडोज़ डॉट अलर्ट को। अब इसको सेव किया, वेब पेज में गया, रिफ्रेश किया और यहाँ पर देखिए एक अलर्ट का मैसेज आ रहा है। इस चीज़ को आप चेंज भी कर सकते हैं, जो चीज़ यहाँ पर आप अलर्ट में देना चाह रहे हो उस चीज़ को आप अलर्ट में यहाँ पर दे सकते हैं। जैसे मैं अलर्ट में दे रहा हूँ Computer G दे रहा हूँ और सेव कर दिया। वेब पेज में गए, इसको ओके तो किया, फिर रिफ्रेश किया तो देखिए आपकी Computer G अलर्ट पे आ जा रहा है। तो कोई भी अलर्ट वाली चीज़ मैसेज देना हो तो उसके लिए ये इस्तेमाल होता है आउटपुट के लिए। फिर बात आती है कि javascript में प्रिंट करने के लिए, तो प्रिंट करने के लिए एज सच कोई भी मैसेज या कुछ भी तरीका या स्टेटमेंट नहीं होता है, लेकिन आप अगर प्रिंट करना चाहें तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं ऑन क्लिक में विंडोज़ डॉट प्रिंट, मतलब बटन बना सकते हैं जिस पे क्लिक करने के बाद प्रिंट कमांड एक्टिव हो जाए। इसको देखिए किस तरीके से ये काम करता है। कोड को एक बार मैं फिर से दिखाना चाहता हूँ आपको। यहाँ पर देखिए हमने यूज़ किया है बटन में ऑन क्लिक, मतलब क्लिक करने पे विंडोज़ डॉट प्रिंट आपका एक्टिव हो जाए और बटन पे क्या लिखा रहेगा, प्रिंट दिस पेज. इसको आप चेंज भी कर सकते हैं, सिर्फ प्रिंट भी लिखना चाहें तो सिर्फ प्रिंट भी लिख सकते हैं। अब इसको मैं सेव कर दिया हूँ, वेब पेज में जा रहे हैं, रन कराया हमने इस चीज़ को और प्रिंट बटन हमारा आ गया। और जब इस प्रिंट बटन पे मैं क्लिक करूँगा तो हमारा प्रिंट कमांड एक्टिव हो जाएगा और जो भी चीज़ स्क्रीन पे होगी उसको प्रिंट करने के लिए हमारा जो फंक्शन है वो तैयार हो जाएगा। समझ में आया? ये सिंपल सी चीज़ है कि आप किस तरीके से अपने वेब पेज को प्रिंट करना चाहें तो उसके लिए कस्टमाइज बटन खुद से कैसे बना सकते हैं। बाकी देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है, पहली लाइन देखें तो JavaScript does not have any print object और प्रिंट मेथड, मतलब javascript में कोई भी प्रिंट ऑब्जेक्ट नहीं होता है, ना ही कोई प्रिंट मेथड होता है जिसकी सहायता से आप ये काम कर सकें। लेकिन हर चीज़ का एक जुगाड़ होता है, तो ये उस चीज़ का जुगाड़ है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। javascript स्टेटमेंट की बात की गई है तो सबसे पहली चीज़ javascript प्रोग्राम यहाँ पर समझाया गया है। तो प्रोग्राम को अगर मैं समझाऊं तो जैसे बुक को कोई पूछे क्या होता है तो हम बता देते हैं कई सारे पेजेस आप कंबाइन कर दीजिए सेम तरीके के, तो वो एक बुक बना देता है। वैसे ही प्रोग्राम क्या होता है तो प्रोग्राम भी सेम चीज़ है कि कई सारे स्टेटमेंट को जब आप कंबाइन करते हैं एक साथ तो वो आपका क्या बना कर देता है, वो आपका प्रोग्राम बना कर देता है। तो यहाँ पर सबसे पहले प्रोग्राम की बात की गई है तो लिखा भी हुआ है a computer program is a list of instruction to be executed by a computer. मतलब कई सारे इंस्ट्रक्शन जो कि कंप्यूटर के द्वारा एग्जीक्यूट किए जाने हैं, जब उनका कॉम्बिनेशन हम बना देते हैं तो उसको प्रोग्राम कहते हैं। ज़रूरी नहीं कि कई सारे इंस्ट्रक्शन ही हो, एक भी इंस्ट्रक्शन है तो वो खुद में एक प्रोग्राम हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं, a JavaScript program is a list of programming statement. Programming statement का लिस्ट है। आगे की तरफ देखें तो स्टेटमेंट की बात की गई है। स्टेटमेंट क्या होता है, तो यहाँ पर देखिए JavaScript statement are composed of values, operator, expression, keyword and comments. या आसान भाषा में बोलें कि JAVSScript स्टेटमेंट क्या होता है, तो एक लाइन जो कुछ काम करने को बोल रही है, जो कुछ कमांड कर रही है, जो कुछ चीज़ कंप्यूटर से करवा रही है, वो हर एक लाइन आपका स्टेटमेंट होती है। जैसे यहाँ पर एग्जांपल में देखिए, document dot get element by I D, I D के द्वारा यहाँ पर चेंजेस हो रहे हैं। आईडी का नाम क्या है, डेमो, और उसके HTML में चेंज हो रहा है हेलो डॉली, और उसके बाद सेमीकॉलन लग रहा है। तो ये पूरी लाइन एक चीज़ को करने को कह रही है कि जहाँ पर भी आईडी डेमो है वहाँ पर HTML की चीज़ों को हटाकर hello demo, sorry hello Dolly कर दिया जाए, इस चीज़ को वहाँ पर रिप्लेस कर दिया जाए। तो ये चीज़ आपका क्या कर रहा है, कोई काम करने को कह रहा है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक स्टेटमेंट हो जाएगा। और आसानी से समझें और आसान से तो जितने सेमी कॉलन आप लगाते हैं वो लगभग लगभग एक स्टेटमेंट आपका बना ही देते हैं। ठीक है, आगे चल रहे हैं, सेमी कॉलन के बारे में पूछा जा रहा है। तो सेमी कॉलन क्या होता है, semi colon separate Java statements, मतलब JAVSScript में जो स्टेटमेंट होते हैं उनको सेपरेट करने के लिए सेमी कॉलन का इस्तेमाल किया जाता है। इसको टर्मिनेटर भी कहते हैं। इससे पता चलता है कि आपका स्टेटमेंट ख़त्म हो गया है और अब जो आगे आप लिखेंगे ये अगला स्टेटमेंट होगा। और JAVSScript की खासियत भी है कि ये लाइन बाय लाइन चलता है। जब भी एग्जीक्यूट होता है ये जिस सीक्वेंस में आपने लिखा होगा उसी सीक्वेंस में चलेगा, अगर फंक्शन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तब तक। बाकी वाइट स्पेस की बात की गई है तो JAVSScript की बात करें तो JAVSScript में वाइट स्पेस का कोई सेंस नहीं होता है, वो उसको कैलकुलेट नहीं करता है। जैसे कि देखिए एक एग्जांपल में भी समझाया गया है कि अगर आप लेट से कोई वेरिएबल पर्सन डिक्लेयर कर रहे हैं और इसमें आप कोई नाम देते हैं और फिर से आप पर्सन डिक्लेयर कर रहे हैं और फिर से कोई नाम देते हैं और उसमें स्पेस रख देते हैं, तो स्पेस को ये काउंट नहीं करेगा। समझ रहे हैं, स्पेस अगर होगा तो ये उसे काउंट नहीं करेगा। लेकिन अगर आप कहीं भी कोई स्टेटमेंट लिख रहे हैं और वहाँ पर आप कोई ऑपरेटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, plus minus into divide percentage या कुछ भी ऐसा लिख रहे हैं, तो वहाँ पर आपको स्पेस देना चाहिए। ऐसा क्यों है सर कि स्पेस आप देने को भी कह रहे हैं और कह रहे हैं JAVSScript इसको काउंट भी नहीं करता है? इसका बहुत खास रीज़न है कि कोई भी प्रोग्राम अच्छा तब माना जाता है वो जब वो रीडेबल हो, कोई और प्रोग्रामर पढ़े तो उसको वो समझ पाए। तो स्पेस रखने से प्रोग्राम की रीडेबिलिटी बढ़ जाती है, उसको समझना काफ़ी आसान हो जाता है, जिसके कारण से एक अच्छी प्रैक्टिस मानी जाती है कि अगर आप कभी भी प्रोग्राम को लिख रहे हों तो उसमें जगह जगह पर जहाँ पर भी आप ऑपरेटर यूज़ कर रहे हैं या ऐसी जगह जहाँ पर चीज़ों को क्लियरिफाई करना हो, साफ तरीके से दिखाना हो, वहाँ पे आप वाइट स्पेस लेंगे। ठीक है, आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। JavaScript line length and line break. यहाँ पर JAVSScript में लाइन की लेंथ और ब्रेक की बात की गई है। तो देखिए कई बार JAVSScript में लाइन बहुत लंबी हो जाती है, स्टेटमेंट काफ़ी लंबे हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, For best readability programs often like to avoid code lines longer than 80 character. एक लाइन में 80 कैरेक्टर से ज़्यादा हो तो आपको ये अवॉइड करना चाहिए, उसको दूसरी लाइन में लाना चाहिए। दूसरी लाइन में कैसे लाएंगे, तो जहाँ कहीं भी आपका ये ऑपरेटर लग रहा है, जैसे यहाँ पर देखिए इक्वल टू साइन थी तो यहाँ पर आपने बाकी चीज़ को अगली लाइन में लिख दिया जिससे रीडेबिलिटी बढ़ जाए, एक स्क्रीन में आपका कोड दिखे। ऐसा ना हो कि 200-300 कैरेक्टर का आपने स्टेटमेंट लिख दिया और आपका प्रोग्रामर स्क्रीन को मूव करा रहा है, आगे की तरफ बढ़ाते जा रहा है, तब कोड को पढ़ रहा है, फिर पढ़ने के बाद फिर पीछे की तरफ आ रहा है, ये काफ़ी लेंदी हो जाता है। और यही चीज़ यहाँ पर समझाई भी गई है। If JavaScript statement does not fit on one line, the best place to make break is after an operator. सबसे अच्छी प्लेस क्या है कि कोई ऑपरेटर आप यूज़ कर रहे हैं उसके बाद आप लाइन चेंज कर दें। फिर बात की जा रही है JAVScript कोड ब्लॉक की। JAVScript कोड ब्लॉक क्या होता है कि जब आप कई सारे कोड ब्लॉक को एक साथ रखना चाहते हैं, कई सारे स्टेटमेंट को एक साथ रखना चाहते हैं, तो उनको आप करली ब्रैकेट में रख देते हैं। इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल कहाँ पर होता है, फंक्शन में होता है। जब आप आगे फंक्शन पढ़ेंगे तो समझेंगे भी कि फंक्शन में कई सारे स्टेटमेंट को एक साथ जब रखना हो तो इसका इस्तेमाल होता है, ताकि जब उस फंक्शन को कॉल किया जाए तभी वो पीस ऑफ कोड एग्जीक्यूट हो। जैसे यहाँ पर देखिए एक माई फंक्शन नाम का फंक्शन बना दिया गया है और ये ब्रैकेट आपका लगा दिया गया है और इसको एक ब्लॉक में रख दिया गया है इस दोनों स्टेटमेंट को, और जब ये माई फंक्शन कॉल किया जाएगा तब ये सारी चीज़ें रन होंगी। ठीक है, बाकी ये जो दूरी है, ये जो आप ब्रैकेट स्टार्ट और ब्रैकेट एंड देख रहे हैं, इसी को क्या कहा जाता है, इसी को आपका कोड का ब्लॉक कहा जाता है, ताकि स्टेटमेंट्स आपके एक साथ रहें। और फिर आखिरी में कमेंट्स की बात की गई है। कमेंट्स क्या होते हैं, पहले भी बताया गया है HTML CSS में कि अगर प्रोग्राम में आप कुछ ऐसी चीज़ लिखना चाहते हैं जो कि चाहते हैं रन ना हो तो उसको आप कमेंट में लिखेंगे, ताकि कोई और प्रोग्रामर उस प्रोग्राम को पढ़ रहा है तो उसके लिए आप इंडिकेशन दे सकें, ताकि प्रोग्राम को आसानी से पढ़ा जा सके, समझा जा सके। तो ये दो तरीके से होते हैं। सिंगल लाइन कमेंट आप यूज़ कर रहे हैं तो आप स्लैश यूज़ करेंगे, और मल्टी लाइन कमेंट आप यूज़ कर रहे हैं तो स्लैश के बाद एस्ट्रिक या स्टार की साइन आप कह सकते हैं, उसको यूज़ करेंगे। इससे आप कमेंट देते हैं। कमेंट का सिर्फ एक काम है, प्रोग्राम की रीडेबिलिटी को बढ़ाना, प्रोग्राम की अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाना, ताकि आप भी दोबारा से प्रोग्राम खोलें तो आप समझ पाएँ कहाँ पे क्या वेरिएबल लिया था, किस काम के लिए फंक्शन है, क्या चीज़ कौन सा पार्ट कर रहा है। ये सारी चीज़ आपकी कहाँ पे लिखी जाती है, कमेंट में ही ये चीज़ लिखी जाती है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था। उम्मीद कर रहे हैं आपको सब कुछ समझ में आया होगा। जो ना समझ में आया होगा कमेंट में पूछिएगा। पीडीएफ की नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।